बिहार में दो सीटों पर उपचुना होने वाला और मुकावला काफी करा रहेगा लगातार कॉंग्रेस राज़ा देक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं और वहीं जन अधिकार पार्टी की बात कर लिजाए तो जन अधिकार पार्टी के तरफ से पपु यादव जो जाप के स प्रीमों हैं उन्होंने कॉंग्रेस को समर्थन दिया है लगातार तारापूर कुशेशवर अस्थान कैम करके आए और सबसे बड़ी बात कर लिजाए तो बिहार की जो राजनीती है वो देश की राजनीती की दसा और दिसा तैक करती है और यह वाव भी जो है युवा जो ह है वो बर चरकर हिस्सा ले रहे चुनाओं में आखिर किसका पलड़ा भारी रहेगा हमारे साथ बात करने के लिए पटना इंवर्सिटी के और जन अधिकार पार्टी के नेता मनीश यादव जी है मनीश जी कुशेशवर अस्थान तारापूर आप लोग घुम कैं क्या लग जगहा पे कुशेशवर अस्थान और तारापूर में यूबा और पढ़ा लिखा अमरीका से पर लिख कर आया को सिस्वर अस्थान में अमिदवार दिया गया है और एक सिक्षित यूबा देश को आगे बरहा सकता है इस उमीद से पपू यादव जी ने कंगरे इसको तो उस गाव में सरक था ही नहीं तूटे इंटे की सरक थी उस पे आदमी अगर एक दिन अच्छे सफर कर ले तो तवियत खड़ाब हो जाएगी और लेकिन यही उससे पहले भी विपक्ष था विपक्ष का भी यही हाल है अगर वो कुछ बनाए होते तो वो दिखता ना वह ठीक अस्कूल है ना वहां बिजली की सिती सही है और रोजगार और बेरोजगारी तो आप देश में देखी रहें किस असर प्यार है तो वहां पर इंडिये कह सकते हैं कि जद्यू जिसकी उमिद्वार दिया है और आर जेडी दोनों पूरी तरह से फेल है और बचता कौन है आखिर में कॉंग्रेस जिसने देश को सतर सालों में बहुत कुछ दिया है तो एक उमीद थी और परहे लिखे युबा का समर्थन करना हमारे निताजी ने सुरू से कहा है कि बिहार में और देश में परहे लिखे युबा देश को आगे बरा सकते हैं और कॉंग्रेस ने हमस अपने candidate को देते थे लेकिन जनता का समर्थन मिलता था लेकिन vote bank में convert नहीं उपाता था लेकिन दोनों सीटों को लेकर जो ताल मेल गरबर हुआ राजद और कॉंग्रेस का कहीं ऐसा तो नहीं है कि चुनाओ के जब नतीजे आएंगे कॉंग्रेस राजद आपस में लर रही है और इसका फाइदा एंडिये को मिल जा है और फिर राजद कॉंग्रेस चुनाओ के बाद मिल जा तो सबसे बड़ा जो हानी है वो तो आप लोग को मिलेगा देखे पपूय आदब ट्याग की मूर्ती है पपूय आदब ने हमेशा बिहार को बचाने के लिए बिहार की जंता को बचाने के लिए अपना बलिदान दिया है चाहे वो जेल पांच महीने काट के आये हों या किसी तरह से देख सकते हैं पैसा से, सरीर से, हर तरह से उन्होंने अपना ही बलिदान दिया है दो ऐसे बिपक्षी पाटी, ऐसी एक बिपक्षी पाटी एक सत्ता रूड़ पाटी जिसने आस तक 30 सालों में बिहार में विकास की किसी तरह साथ ती, 30 सालों में ऐसा थोड़ी ना कि राज़त सिर्फ राज़त देखिए, जो भी बैक फूट पे, बैक फूट पे, यहां अग अगर कॉंग्रेस का चलता, तो आज एक सीट पे बटवारा होता, आप इस पॉस्ट देख रहा है कि RJD का क्या स्थिती है, वो एक सीट नहीं देना चाह रही है, उपर से हर जगा से बयान आ रहा है कि, तो बैक फूट पे थी, अगर एक बिधान सभा हम लोग देखिए, इस राज़त के साथ चली जाती है, तो सबसे बड़ा नुकसान आप लोगोगा, ऐसा लगता है कि ऐसा हो जाएगा, वाकई Congress भरोसा है, Congress ने भरोसों के साथ आप लोग को बलाया, Congress ऐसा कदम नहीं उठाएगा, ऐसा हो दखिए हमने Congress से पहले बिधान सभा और बिहार के विकास के लिए निरने हमारे नेता ने लिया हमारा एक कैंडिडेट भी था जिसको वापस किया गया तो हम लोग को ये विश्वास है कि कॉंग्रेस हारे या जीते इस बिधान सभा में इस बिधान सभा में कॉंग्रेस का जो एजेंडा है और जिस तरह से उन्होंने आर जेडी और ज लेकि वहाँ के अस्पताल, वहाँ के बिश्वीद्याले, वहाँ के स्कूल का पूरी तरह से हाल खराब है, जो पूर में मिले स्टार्टी जहां रोजगार के कुछ अफसर हो सकते थें, उसे भी पूरी तरह से सरकार में बंद कर दिया गया और विपक्च वहाँ पे चुप है विपक्च और सरकार का मूड देखकर, उसके हलात को देखकर युबा ने भी, हमें लगता है कि उन्हें कॉंग्रेस को वोट देगी और कॉंग्रेस को पूर रूप से महाँ से भीजय बनाएगी काम दो नमंबर को साफ हो जाएगा, रोहित नटानिक पतना